बार्टी जंता पार्टी तीन हिंदी भाषी राज्यों मधिप्रदेश प्राजस्थान और छत्तस गड़ में वापसी के बाद जोश से ओत्प्रोथ है सत्ता के इस सेमी फाइनल में एक तरफा जीत के बाद पार्टी की अगली नजर इस साल होने वाले 2024 के लोकसबा चनावों पर है जहां उसने 400 के पार का लक्ष बनाया है लेकिन बीजिपी के लिए दक्षन का किला भेदना हमेशा से चनौती रहा है करनाटक भी हाथ से फिसल जाने के बार वहाँ के लड़ाई इतनी आसान नहीं है 2019 के लोकसबा चनावों में पार्टी को दक्षन भारत के पाँच राज्यों के 139 सीटों में से सिर्फ 39 में जीत मिल पाई थी उसमें भी 39 में से 25 सीटे अकेले करनाटक से आई थी हैज़े में जवार 400 के टार्गेट को पानी के लिए टॉप नेत्रित्व ने नया प्लान तयार कर लिया है प्यम मोदी के मिशन साउथ के तहट 40-50 सीटे जीतने पर पार्टी का जोर रहेगा जानकारी के मताबिक प्रदार मंत्री मोदी के नेत्रत्व में बीजुपी का दक्षण में जोरदार प्रदर्शन करने का एरादा कम नहीं हुआ है आने वाले दो महीनों में प्रदार मंत्री इन दक्षन के पांच राजों में खूब प्रचार करेंगे और विकास की कई उजनाई भी शुरू करेंगे प्रदार मंत्री नरेंडर मोधी बीते दिनों तमिलादू के दोरे पर थे जानों ने 20,000 करोड रुपे की कई विकास परियुजनाओ का शुबारम किया इनमें एक शांदार नया हवाई अड़ा भी शामिल है इस हवाई अड़ी की बनने से राजों के हवाई संपर्क में काफी सुधारोगर और परिटन को बढ़ावा मिलेगा वही प्रदानमंत्री मोधी बुद्वार को केरल में थे जानों ने त्रिशूर में एक भव्य रोडशो और एक जनसभा को सम्मोधित किया पार्टी सूत्रों के मुताबिक इन जनसभा में लगबग 2 लाख बीजिपी महिला कारी करता शामिल हुई ये कॉंग्रिस की ओर से बीजिपी के दक्षण में कमजोर होने के दावों के बाद बीजिपी का एक बड़ा शक्ती प्रदर्शन माना जा रहा है बीजिपी का दक्षण भारत में कमाल दिखाने का एरादा है पार्टी ने लोग सबचनाओं 2024 में पांच दक्षणी राज्यों की कम से कम 40-50 सीटे जीतने का लक्ष रखा है एक चानल से बातशीत करते वे बीजिपी के एक सीने लीडर ने बताया है कि करनाटक में बीजिपी 25 सीटे बरकरा रखने का दावा कर रही है पार्टी का कहना है कि लोगों ने सिदर अमया सरकार पर जल्दी भरोसा खो दिया है विदान सबचनाओं में हार के बावजूद पार्टी का वोट शेयर नहीं गिरा 2019 में तेलंगाना में 4 सीटे जीतने वाली बीजिपी इस बार और बहतर प्रदशन करनी की उमीद कर रही है पार्टी का मानना है कि तेलंगाना राष्ट्र समिती यानि ब्यारेस की तूटने से सीधा मुकावला कॉंग्रेस से होगा जिससे पार्टी को फाइदा मिल सकता है बीजिपी की निशाने पर केरल, तमिलनादो और आंतर प्रदेश भी है पार्टी इनराजु में भी कुछ सीधी जीतने की उमीद कर रही है बीजिपी की केरल में राहूल गांदी के खिलाफ वाइनाच से मजबूत उमीदवार खड़ा करनी की तयारी है सीनर लीडर ने बताया कि चुनाओ प्रचार में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और आमिट शाह की रैलियों में दक्षन पर खास जोर रहेगा पार्टी मोदी के नाम पर वोट मांगनी की तयारी में है तमिलारू में इस बार सीन कुछ अलग होने वाला है उसकी दक्षन की दोस्त AIA DMK साथ नहीं होगी उसने पिछले साल ही NDA से नाता तोड़ लिया BGP इस बार अकेले चुनाओ मैदान में उतरेगी AIA DMK को भरते BGP नेता और प्रदेश प्रमुक अन्ना मलाई के तेज तर्रार रवेये से आपत्ति थी BGP ने हाला के अन्ना मलाई को हटाने से इनकार कर दिया केरल की बात करें तो यहां BGP दोनों कॉंग्रिस और वामपंथी पार्टियों से सीधा टक्राओ ले रही है पार्टि राहुल गांदी के किलाव वाइनाच से मजबूत उमीदवार कड़ा करने की तयारी में है रांसबा चुनाओ में पार्टि को जटका लगा जोसका ठीक रहा पार्टि अध्यक्ष बंदी संजय कुमार को चुनाओ से पहले हटाने पर माना ज़ाओ नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखके रहिए योस 24